तोबचा यहाँ पर हम बात करने मं से छोगे हैं, तो इससे फएली वीडियो में मुने हम भात कर चुक कैंठ थी उसको एक्स्ट्राइब कर रहा है, एक्स्टाइब लॉटं फोन्द डिसक्वसशन ओडनAy एक्स्टाइब करने में इससार पहली video हमें 10 कपॉण्ड की बात की थी मतलब जिन में 10 carbon वाले compounds थे यह एक्सपेक्ट larger 4n plus 2 system to be aromatic if they are planar तो हम बच्छों क्या expect करते हैं गर 4n plus 2 pi system है और वो aromatic होंगे अगर क्या है बच्छों planar है अगर क्या है planar है तो क्या होंगे वो aromatic compounds होंगे तो predict that 14 aniline जैसे की compound number 74 14 aniline बुट पोजेश दा सेम टाइप इंटरफेरेंस ऐस 46 जैसे 46 में पीछे बात की थी तो इनके दो hydrogen's के बीच में क्या था interference था तो यह compound क्या हो गया था non planar और compound क्या हो गया था बच्छों non aromatic हो गया था non planar होने से क्या हो गया था non aromatic हो गया था तो इसी तरह का जैसे 74 गी अगर बात की जाए तो protein aniline compound हो गया है 14 aniline 74 गुट पोजेश दा सेम टाइप इंटरफेरेंस ऐस 46 46 के अंदर भी क्या था बच्छों जिस तरह का था उसी तरह का in hydrogen's के तो देखते हैं यह diye औरमटीं हो गया नहीं तो यहां तो कहा है यहां आ lot ारूमेतिें ओगाई क्योंकि ये प्लեनार नहीं रहा ठीक है तो इंटरफ मैं फ्ट्वम यह लेकिन हापर लेसर lawsuit कि वूकि रिंग पड़ी हो गए यहापर इस चोटी तो इंटर फेयरेंस यहापर क्या लैसर डिक्रीि कल इस नहीं है यह compound क्या हो गया, aromatic हो गया, aromatic, जोकि यह compound similar compound था, जिसमें क्या थी बच्छो 10 electrons थी, 10 electrons थी 4 and plus 2 follow कर रहे थी, यह बच्छो इसके अंदर यह similar type का compound है, जैसा कि यह देखा था हमने, इसके अंदर 14 electron है, 4 and plus 2 है, लेकिन थोड़ा सा planar हो गया है, compound planar होने के बच्छे से क्या हो गय है, ठीक क्योंकि इसमें जो interference है, HH के बीच में हो गया, lesser degree का हो गया, और experimentally बता चला है कि यह क्या है, aromatic है, diotropic है, diotropic का मतलब क्या होता है, diotropic compounds क्या है, aromatic, diotropic है, aromatic compound है, inner proton R0 तो बच्छो कहा से बता चलता है, NMR से चलता है, यह क्या जाते हैं, यह जाते हैं, बच्छो अ जाते हैं, down filled जाते हैं, around delta value कितने से भी नहीं है, उसके आसपर जाते हैं, तो वहाँ सा पता चला है कि outer electron 7.6 है, but is completely destroyed by light, इतना भी जादा aromatic नहीं है, थोड़ा सा ही, light के साथ में क्या हो जाता, unstable, compound क्या बना हुआ है, यह unstable है, तो similar बच्छो experiment कर गा है, similar compound design कर गा है, इनका interference करके यह compound बनाए गया थे, जो previous वीडियो हमने देखा, और यह सारे के सांबाउन गया हो गया थे, बच्छो सारे के सारे aromatic में change हो गया थे, इनका interference करके यहाँ पर क्या लगा दिया थे, ब्रिस लगा दिया थे, आगे बच्छो बात करते हैं, इसके अंदर भी, तो इसी तरह सा 14 एनुलीन के बच्छो कुछ stable number of stable breached एनुलीन, have been prepared, तो जैसे कि 75, 76, 77, 78, सबके अंदर केतने हैं, 14 एलेक्टान हैं, तो बच्छो यहाँ 78 को छोज रहें, और जो है भागी, जो compound के एक रवाद के 75, 76, 77, यह सारे के सारे compound के aromatic हैं, 78, अभी देखेंगे raising, वो क्या हो जाता है, non-aromatic रहता है, वो aromatic नहीं है, non-aromatic raising क्या है, देखते हैं, raising इसमें इस तरह की raising है, लेकिन इसमें क्या है, एक up, एक down हो गया है, तो up, down होने से बच्छो यह molecule के bent हो गया है, यह वाला तो इधर को मोड़ेगा, और यह वाला इधर को होगा, तो जो ring current है, आपस में लेक्टान के p orbital overlap होने से यह थे, overlap इसमें नहीं हो पा रहा है, क्यों almost p orbitals जो इनके overlap कर रहे हैं पिर भी, तो बचो, the dihydropyrin 75 is undoubtedly aromatic, क्योंकि उस तरह का interference है नहीं, CH3 एक back side है, एक upside है, तो इस तरह के hydrogen hydrogen का interference इसके अंदर तो है नहीं, ऐसी बचो, the pi parameter is approximately planar है, the molecule undergo aromatic structure and is diatropic, diatropic है, 76 और 77 भी कासे हैं, बचो, diatropic है, मतलब aromatic है, 76 और 77 जब है, जह हमने किया गया है, बचो, यहाँब ब्रेजिंग कर दी, यह same compound है, इस के hydrogen hydrogen-hydrogen का interference का कम कर दिया, और ब्रेजिंग कर दी, यह compound भी aromatic था लेकिन उतनी extent बच्छन भी aromatic नहीं था, यह थोड़ा सा unstable compound था, इनकी breezing करके यह stable compounds बनाए गए है 78 की अगर बात किया है 78 in with the geometry of the molecules and greatly reduce the overlap of pure orbital at the breeze position with adjacent pure orbitals तो क्योंकि इसके bridge has जो है उनकी overlapping दूसरे adjacent के carbon से reduce हो गई क्योंकि यह क्या हो गए plane नहीं रहा is definitely not aromatic यह compound जो non aromatic हो गया aromatic हम नहीं रहा 78 non aromatic हो गया non aromatic जो कि यह वाले compounds क्या है aromatic है इनमें कितने electrons है planar और कितने electron हो रहा है 14 pi electron हो रहा है ठीक है तो बचो यहाँ पर यह हमने देखा another way of eliminating the hydrogen interference तो हमने यहाँ पर क्या किया hydrogen का interference reduce कर दिया यहाँ पर hydrogen hydrogen की जगे एक breezing लगाई तो से hydrogen hydrogen की जगे दूसी breezing लगाई तो compound में थोड़ी सी planarity आगए और compound क्या हो गए है बचो aromatic हो गए है दूसर भी क्या है another way तो सब भी क्या है eliminate करने का hydrogen interference is 14 calories to introduce one or more triple bond तो वहाँ पर क्या लगा दे triple bond लगा दे तो triple bond लगाने से भी क्या हो जाएगा उनके दो hydrogen कम हो जाएगे triple bond into the system थोड़ा से क्या हो जाएगा linear molecule हो जाएगा दूर दूर हो जाएगे और 79 जो compound है यह भी क्या है aromatic compound है all 5, 9, 14, 11 are diatropic diatropic 79 can be nitrated, sulfonated मतलब जो aromatic compounds की सारी properties हो करता है extra electron of the triple bond don't form part of the aromatic system तो यह जो extra electron रहेगा वो aromatic system का part नहीं हो जैसे कि previous हमने देखा था double bond का हो इसमें होगा 14 electron में number of electron कितना 1 bond, 2 bond, 3 bond, 4, 5, 6 और यह से भी 14 pi lakton है 14 pi lakton है तो 4 n plus 2 follow कर रहा है n is called if अगर आप रखोगे 3 यहाँ पर तो compound क्याएगा और planar भी हो गया है तो कैसे compound aromatic है क्योंकि यहाँ पर interference to hydrogen का हो कम हो गया है क्योंकि यहाँ से क्या हो गया है बच्छों linear molecule हो गया टिर पर प्लाउंट से तो यह दूर दो चले गए है hydrogen और अटी इस रिजनेवल ही और compound 80 है तोड़ी सी बिग रीम हो गई है तो 80 इस रिजनेवल स्टेवल तो इस कितने एलेक्टान हाँ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 मतलो कितने एलेक्टान हो गया बच्छों 18 πाईलेक्टान हो गया इस रिजनेवल बॉन्ट शाइक्लिक है और क्या और अब compound भी planar भी हो रहा है इतना इंटरफेरेंस नहीं और रिंग बड़ी हो भी hydrogen hydrogen के बीच में इतना interference आपस में नहीं रहा है तो compound planar भी है इस 80 is reasonably stable and 80 has been estimated to have a resonance energy about 37 kcal per mole तो इसकी तो resonance energy aromatic ring से भी उपने गया गया है थर्टीसी बल्ल आल्मोस्ट सिम्लर क्योंगे उसकी 36 होती है similar to that of benzene इतना aromatic हो हो गया है ठीक है बच्छों तो ऐसे compounds 18 aloin 22 anulin भी compounds पाएगा है जो कहां से diatropic compounds है तो इससे बड़ी rings बाले भी जो anulin भी गया है बच्छों diatropic है तो इनके बाहर वाले hydrogen तो बच्छों जाते हैं बच्छों anti-armatic compound होते हैं तो इसको बाहर वाले compounds lower जाने लगते हैं और अंदर वाले proton आप आने लगते हैं थोड़े समझाब downfield जाने लगते हैं अंदर वाले around seven और यह upfield anti-armatic quality कहाने हो जाएगी उसमें ring current जो electron है वो कैसे paramagnetic current बनती है इनमें कैसी बनती है diatropic है divagnetic current होते है तो बच्छो नेक्स्ट जो compound मैं दिखाने जा रहा हूँ उसमें 38 peri perimetry electron this is diatropic काफी बड़ा electrons बच्छो केवल बहार वाले count कियें यह compound भी कितने थर्टी एट पाइलेक्टांस अब बहार वाले अंदर के इंटरवेर नहीं कर रहा है अंदर वाले electron को हमने छोड़ दिया है बहार वाले count कियें 38 peri electron से 4N plus 2 follow कर रहा है planar है planar molecule है तो क्या है aromatic compound है यह 38 peri electron 4N plus 2 node out there the 4N plus 2 system are aromatic if they are planar although 63 or 78 among others demonstrated node also are in fact planar enough ठीक है तो बच्चो यहां पर 74 से प्रूफ डेट एट एपसलूट प्लेटी इस नोट रिक्वाइड एपसलूट प्लेटी की हम बात नहीं कर रहे हैं यहां पर approximate planar होना चाहिए for aromaticity but the aromatic decrease with decreasing planarity लेकिन जैसे जैसे planarity decrease होगी वैसे-वैसा है romanticity क्या होगी decrease होगी लगफख planar होने चाहिए एपसलूट प्लेटी की बात नहीं कर रहे हैं लेकिन planarity जैसे-जैसे-जैसे कम होती है वैसे है वैसे वैसे अर्मेटिटी डिक्रेश इस प्लेटी जैसे-जैसे प्लेटी डिक्रीज होगी तो aromaticity क्या होती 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 है decrease होती होती है ऐसे बच्छों इसमें जो है लास्ट कंपाउंड यह बढ़ा कंपाउंड है 82, 82 and 80a, preferred structure 82a है so in case where the electron can form either aromatic sextet यह तो aromatic sextet बना रहा हो ओ लार्जर सिस्टम the sextet is preferred, sextet is preferred तो यहाँ पर बचो individually sextet electron इस तरह से अगर बना रहे हैं aromatic ring में यह prefer किया गए 82a किसके comparison में अगर इस तरह से conjugation है यह बार-बार और अंदर-अदर electrons का तो इसमें preferred structure कुंसी देए 82a है और यह compound किया है aromatic compound है इसमें दो anylines बनी हुए है एक तो 30 anylines outside outside के number of carbons गरेंगे 30 और inside के 18 alloyene लेकिन इसमें जो sextet वाले electron से इस तरह का अगर arrangement है तो वो prefer किया गया है तो यह compound किसमें रहना चाहता है 82a में रहना चाहता है जो कि NMR study से बता चला है यह preferred structure से compound के गया है 82a है ठीव अच्छों यहाँ पर कुछ compound हम ले देखें कुछ aromatic compounds देखें protein anylines के जो कैसे हैं aromatic है thank you कुछ compounds नेक्स्ट वीडियो में देखें